हाई गाईज एन वेलकम बैक टो दी चैनल दीपश यादव एजुकेशन वेलकम टो दी डेली करेंट अफियर्स ओफ 22 अफ एपरेल 2022 तो गाईज आज है तारिक 22 एपरेल 2022 और है फ्राइडे आज की तारिक से जितने भी most important करेंट अफियर्स बनेंगे उन सभी करेंट अफियर ये टेलिग्राम चैनल ओपन हो जाएगा इसको जाकर जॉइन कर लेना वहाँ पर आपको डेली बिसिस पर PDF मिल जाता है अधर्वाइस इस प्रकार से चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुती सिंपल सा तरीका है डिरेक्ली टेलिग्राम पर जाना सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपक चैनल ओपन हो जाएंगे जाकर तीनों को ही जॉइन कर लेना क्योंकि यहाँ पर आपको PDF जैसे की TNA का PDF न्यूस पेपर का PDF फिर उसके बाद हमारे इंपोर्टेंट आर्टिकल्स देन डेली बिसिस पर आंसर राइटिंग वगरा करवाई जाती है पर अगर आप लोग के लिए कुछ practice questions को लगा दिया है इन सभी questions के answers आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे तो करना क्या है full concentration के साथ में इस वीडियो को सुनना है last में इन सभी questions को attempt करना है जिससे कि आपके अंदर एक confidence built up होगा कि हां मैं इन questions को काफी अच्छे से समझ पाया हूँ साथी साथ ये सारी चीज़े मैं सीख पाया हूँ दैन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे अपने कल वाले questions की आंसर की इसको देखेंगे क्योंकि इनका discussion हम लोग daily business पर करते हैं तो कल की आंसर की मैं आप लोग को बता रहा हूँ ताकि आप लोग चेक कर सको कि आपने कितने questions सही attempt किये हैं और कितने गलत किये हैं पहला question कल आप से पूछा या था जो state sponsor of terrorism के list है इसके अंदर आपको चार देश देखने को मिलेंगे वो चार देश कौन कौन से हैं वो है Syria, Iran, North Korea और क्यूबा अगला question आप से पूछा या था Prime Minister Award for Excellence के लिए अभी एक scheme को select किया या है उस scheme का नाम क्या है तो उसका नाम है उड़ान, उड़े देश का आमनागरिक, अगला question आप से पूछा या था, according to United States Commission for Environmental Corporation, इस body के according एक मच्छली है जिसका नाम है Vaketa Purpose, अब ये काफी खत्रे में है, ये प्रजाती पूरी तरह से विलूपत होने वाली है, तो इसका scientific name आप से अगला question आप से पूछा गया था, जो चालिसवा एडिशन है, हुनराट का, ये अभी रिसेंटली इसका उद्गाटन क्या आया है, कहां पर मुंबई के अंदर में, अगला question आप से पूछा गया था, जो Consumer Protection Act 2019 है, इसके अंदर हमारे पास एक हक है, राइट है, वो हक का लेचा, वो खराब हो गया, तो जो repairing होती है, वो भी यहां पर यह खोदी करते हैं, कहीं दूसी जगह पर आप repair नहीं करवा सकते हैं, आपके पास पूरी तरह से choice वो लोग छोड़ते नहीं है, तो यही आप से पूछा या है, कि Consumer Protection Act 2019 के अंदर, जो monopoly है, वो repair के process को लेकर, आपके कौन से हक को violate करता है, तो वो है right to choose का, ठीक है, तो यह आपको ध्यान लखना है, बाकी और भी detail, जो भी information आप लोग जानना चाहते हो, वो सब मैंने कल के वीडियो में provide करवा रखी है, उनी को लेकर कुछ questions लिये थे, उनी का answer मैंने आपको बता दिया, I hope आप लोग GS Paper 3, Defense and Security के point of view से relate कर पाऊगे, बात की गई है, INS वक्षीर के बारे में, इस article के बारे में एक छोटी सी information मैंने कल के दहिंदू के वीडियो में already दे दी थी, लेकिन वो enough नहीं थी, यहाँ पे मैं आपको बहुत सारी enough information देने वाला हूँ, जो कि आपको सभी exams में help करेगा, तो अभी recently क्या हुआ, एक पंडूपी है, जिसका नाम आपको INS वक्षीर देखने को मिलेगा, तो यह submarine आपको picture में दिख रही होगी, इस submarine को अभी Mumbai में पानी में launch कर दिया गया है, अब एक दो साल trial चलेगा, लगबख एक साल यहाँ पर trial चलने वाला है, फिर उसके बाद यहाँ पर हमारी Navy को यह swap दिया जाएगा, तो इसी के बार में discussion करेंगे, प्लस मैं आपको बगाफी सारी extra information दूँगा, कि submarines क्या होती है, कितने प्रकार किये होती है, क्या-क्या working होती है, प्लस हमारे पास आज के time पर कौन को से class की submarines देखने को मिलती है, कौन को से countries का role हमार एक पास देखने को मिलता है, इस article को आप देख पाऊगे, Times of India ने cover गया है, यहाँ पर आप देख पार होंगे, साधी साथ Indian Express ने cover गया है, तो यहाँ पर जो भी information मैंने INS वक्षीर से उठा रखी है, वो सब यहाँ पर आप देख पाऊगे, Indian Express से ले ली गई है, इन्हों न अजय कुमार, Union Defense Secretary की wife है, देखो यह बहुत पुराने tradition है हमारा कि हम लोग किसी भी अपने submarines वगरों को launch करते हैं, तो वो women के तुरू किया जाता है, यहाँ पर आप देख पार होंगे, यह आगे women है, जो कि यहाँ पर इस submarine को launch कर रही है, तेयर हुआ, आगे बात करते हैं, 3.75 billion dollars की यह deal थी, जहाँ पर हम लोगों ने मांग करी थी कि हमारे पास 6 submarines आएंगी, जिसमें से यहाँ पर आप देख पाओगे, छटी submarine यह है, INS वक्षीर, क्या बाकी 5 हमारे पास आचुकी हैं, हाँ, बिल्कुल बाकी 5 हमारे पास already देखने को मिलेंगी, तो अभी फिलाल यहाँ पर यह नई वाली एक वक्षीर आप देख पाओगे, यह भी आचुकी है, इसी वज़ा से काफी चर्चा में आया, बाकी वो 5 कौन-कौन सी हैं, तो इसके नाम भी ध्यान लखना पहली है, INS कलवरी, इसको already commission कर लिया गया था, December 2017 में, देन दूसरी है, INS खंदेरी, इसको commission क्या गया था, September 2019 में, INS वगीर, इसको लाया गया, November 2020 में, देन, INS करंच, इसको लाया गया, March 2021 में, उसके बाद, INS वेला, इसको लाया गया, November 2021 में, देन, उसके बाद, यहाँ पर, INS वक्षीर, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो, इसको लाया गया, April 2022 में, क्लियर हुआ, तो यह project 75 के अंदर सारा काम क्या या है, इसके साथ साथ हमारे पास एक और project 75 आई, तो आप लोग इसके बारे में भी ध्यान रख सकते हो, लेकिन, एक question दिमाग में, और आएगा, आखिरकार यह वक्षीर क्यों, नाम ही वक्षीर क्यों रखा गया है, तो वक्षीर यह वक्षीर के अंदर जाकर बहुत अच्छी तरीके सा अपना काम करने वाली है, और यह first submarine है वक्षीर, मतलब मैं आपको बता दूँ, देखो जो वक्षीर नाम का यह समरीन है, यह पंडूपी हम लोगों ने पहले भी रश्या से ली थी, तो रश्या के थ्रूँ यहापर जो पहली पंडूपी दी गई थी ना, first submarine वक्षीर नाम की जो थी, वो रश्या से हम लोगों ने ली थी, December 26, 1974 में, लेगिन बाद में इसको, मतलब इसका time पूरा हो चुका था, इसको decommission कर दिया गया April 30, 1997 में, तब उसी के basis पर वक्षीर राम की हमारे पास एक और submarine आ चु देखने को मिलती है, अब ये diesel submarine और दूसी nuclear submarine के बीच में क्या difference होता है, ये भी बता दो, तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, एक conventional submarine है, एक nuclear submarine है, या फर आपका सकतो एक diesel submarine और एक nuclear power submarine, तो दोनों के बीच का difference है, बहुत अच्छा सा पिच्चर है, आपने पास जरूर इसको download करके रखना, देखो दो प्रकार की submarine होती है, एक diesel वाली हो गई, एक nuclear वाली, अब जो ये INS वक्षीर है, ये कौन सी वाली है, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, diesel वाली है, अब एक चीज और ध्यान अकना, अगर हम लोग दोनों का difference देखें, जो diesel वाली होत और जो nuclear power वाली होती है, ये लंबे समय तक पानी में रह सकती है, तो आपके नजरीय में कौन से बहतर रहेगी, अब्यसी बात है, ये वाली बहतर रहेगी, क्योंकि हमें पंडूपी चलानी है, पंडूपी का major काम किया है, कि लंबे समय तक महीनों तक पानी में अंदर रहन पानी में नहीं रह पाती है, इसको बार बार ऊपर सर्फेस पर आना होता है, ठीक है, और दूसी चीज, जो डीजल वाली है, काफी सस्ती देखने को मिलती है, आप थोड़े कम पैसे में इसको रन कर सकते हो, और अराम से मिंटेन भी कर सकते हो, लेकिन जो ये nuclear power वाली सम्मर सम्मरीन है, अगर है, तो उसका नाम क्या है, वो भी आप लोग नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्लियर हुआ, तो ये तो हमने सम्मरीन के बीच के डिफरेंस को कवर कर लिया, बहुत ही सिंपल सा डिफरेंस है, जादा कोई यहां पर घबराने वाली बात नहीं क्लियर हुआ, अब इसके फीचर पर आ रहे थे हम, तो ये एक डीजल वाली सम्मरीन है क्लियर हो गया, साथी साथ इसका क्या काम है, इसका काम है दुश्मन की सम्मरीन को उड़ा देना, मतलब अराम से लड़ाई कर सकता है, वार के लिए हाँ पर इस पूरे सम्मरीन को बना लाया जा सकता है, और टॉर्पिडो नहीं ले जा सकते हैं, तो कोई बात नहीं, तीस माइन को आप लोग यहां पर ले जा सकते हो, टॉर्पिडो की जगा पर तीस माइन को कैरी कर सकते हो, और इस माइन से हमला कर सकते हो, ठीक है, तो ये चीज़े यहां पर बताए गई, सा लगबग आठ ऑफिसर्स जा सकते हैं और साजय थर्टी फाइफ अलग से मैं यहां पर कैरी कर सकती है वक्षीर उसके साथ साथ इसकी लेंथ और हाइट के बारे में बताए गया है यह हमाले ज्यादा इंपॉर्डेंट नहीं है स्पीड के बारे में देख सकते हो जो वक्षीर चल रही है 12 से 18 महीन तक सी ट्राइल चलेंगे अब सी ट्राइल्स एंड होने के बाद में फाइनली इस सर्मरीन को हमारे क्या करेंगे इंडिया नेवी को सौंप देंगे इंडिया नेवी के पास हम बाद में यह समरीन आएगी ताकि इसकी प्रॉपर टेस्निंग हो सके और एक तरीके से हम लोग यहाँ पर आपका सकतो पूरी मजबूती इसकी चेक कर सकें और देख सकें कि हाँ बिल्कुल लायक है यह सर्मरीन हमारी नेवी को सौंपने के लिए हमारी नेवी के लिए वर्क करने के लिए या नहीं जब सारी चीज़े यहाँ पर आपका सकतो कंफर कम हो जाएंगी दन उसके बाद हम लोग इसकी डिलिवरी को एंशॉर करेंगे क्लियर हुआ तो यह हमने सम्मरीन वक्षीर के बारे में जाना अब कुछ और इंपॉर्टेंट नोट है इस वाली सिलाइट को भी आपको अपने पास डाउनलोड करके रखना है या पीडियाफ आ आपको अलग-लग क्लास की सम्मरीन मिलती है जैसे की चक्रा क्लास हो गया चक्रा क्लास यहाँ पर आप देख पाओगे रश्या की हल्प से बनाया है 2012 से आपको भारत के अंदर देखने को मिलेगा दूसरा अरिहंत क्लास है अरिहंत क्लास क्या है यह है न्यूकलियर पार वा बाद कलारी खार वरेल शस्तिißt के knife को बाद कलवरी क्लास की सम्मरीन आपको देखने को मिलेगी यह भी diesel अटैक सम्मरीन है इसको फ्रेंच कंप्पडिय की heilp से डिजाइन किया गया गया है उसके बाद एक आता हैसी लिल्हक्स अच्छ क्लियर हुआ तो यह हमारे पास चोटी सी इंफोमेशन थी बाखी इंडियन नेवी सम्मरीन्स के बारे में आपको बता दिया एक कलवरी क्लास है स्कॉर्पीन वाली जो कि यहां पर फ्रांस की मिदल से बनाई गई है शिशोमार क्लास यह जर्मनी और सिंदुकोष खिलो यह य जल्दी से टार्गेट एचीव करवादो 2K प्लस लाइक्स का दिन उसके बाद अगले आटिकल पर आते हैं नेक्स्ट आटिकल बहुत बहुत इंपोरेंट होने वाल है आपको बता होगा एक इशू के बारे में दुनिया भर में चर्चा हो रही है जिरुसिलम के अंदर बह इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है अगेन एक्स्ट से यह सारा डेटा को उठाया गया यहां पर मेंशनल किया गया है कि जो जेुरुसिलम का अंदर अल-ख्सम आपको देखने को मिलता है इस अल-ख्सम के अंदर बहुत सारी लगातार देखने को मिलते हैं तो वो है वो सारी बात है हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं तो अभी फिलाल यह क्यों चर्चा में आया क्योंकि अभी रिसेंटली फिर से काफी बड़ा क्लैश देखने को मिला बहुत जादा पत्थर बाजियां चली है वहाँ पर इसी वजा से अल-अक्सा मौस्क यह फिर से च कर दूँगा क्योंकि इन एक वीडियो भी शेयर कर रखा है ट्विटर पर यह काफी सारी वीडियो यहाँ पर ट्रेंड पर थी जहां पर इस प्रकार से सारी वीडियो चलेंगे पत्थरवाजी करी गई है मौस्क के अंदर में क्लियर हुआ अब पहले हम आपको कुछ चीज यहाँ पे पलेसीन वाला रीजन आपको देखने को मिलेगा पलेसीनियंस रहते हैं अब यहीं पर आपको यह जेरुसेलम देखने को मिल जाता है जेरुसेलम वाले एरिया को अगर हम लोग थ्पला सा जूम करें तो यह इसराइल हुआ यहीं पर जो आपको red color का tag देख देखने को मिलेगा, यहाँ पर विवाद ऐसा नहीं है, कोई ना याठ दसियों साल से ऐसी धड़ब हमेशा देखने को मिलेए, और जड़ब किस के बीच में होती है, यह होती है इसराइल और पलेस्तियन के बीच में और आपको पता होगा इसराइल पिलेस्टीन के बीच में अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्फिक्ट देखने को मलता है इसराइल पिलेस्टीन के बीच में एक बहुत बड़ा कॉन्फिक्ट यह है क्योंकि इसराइल ने मतलब आपका सकतो कबज़ा करकर के पूरा पूरा इसराइल को बसा रखा है इसको लेकर बहुत बड़ा विवाद रहता है रिसेंटी पिछले साल की बाते पिछले साल की कुछ यही समय था जब 11 दिंगी वार चली थे आपको बता होगा चार सो साड़े चार सो रॉकेट छोड़े गए थे ऐसे ऐसे आर्टिकल्स कवर हो रहे थे तो मतलब काफी बिकट सी वार होई थी उससे पहले भी सिक्स डे वार हो चोगी है उससे पहले भी इसराइल पिलिस्टीन में काफी सारी वार हो चोगी है ठीक है इसराइल पिलिस्टीन का कॉन्फिक्ट अपने आप में बहुत लिंदी सा कॉन्फिक्ट आपको देखने को मिलेगा लेकिन अभी हम लोग किसी और ट माना माना एक Monument आपको देखने को मिल जाता है ठीक है अभी इसकी एक Location और मैंने लगा रखिए यह आप देख पाऊगे ठीक है अलक्सा मॉस्क यह हुआ उसके बाद इधर Dome of the Rock भी आपको यह देखने को मिल जाएगा फिर उसके बाद इधर Temple Mount भी देखने को मिल जाएगा Temple Temple Mount दियान दखना क्योंकि Temple Mount के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं तो अलक्सा मॉस्क के बारे में जाना साथी साथ यहाँ पर जो यह युनास्को है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization इन्होंने यहाँ पर यह जो जेरुसेलम है जेरुसेलम एक पुराना सा जो शहर है इसकी जो दिवारे वगरा है इसको World Heritage Site का मतलब टैग भी दिया हुआ है और यहाँ में बताया क्या जो अलक्सा मॉस्क है यह हमेशा से इस्राइल और पलेसिन के बीच में एक कॉन्फिक्ट में रहा है ठीक है इसलाम और जुदेजिम का यहाँ पर आपको कॉंसर्प देखने को मिल जाएगा अभी फिला सा इतिहास में आपको बता देता हूं ताकि आप लोग चीजों को अच्छे समझ पाओ यह जो मैंने अभी आपको थोड़े पहले मैप दिखाया था ना एक सेकेंड उग जाओ यह जो मैप आपने देखा है इसराइल का ठीक है यहाँ पर गाज़ा पट्टी है इधर यहाँ पाओगे पूरा का पूरा ही इसराइल बन गया कैसे तो यहाँ पर आप देख पाओगे यह जो रेड सॉरी वाइट वाइट कलर का जो छोड़ा छोटा एरिया है न यह यहाँ पर सिर्फ और सुरिफ जूइश एरिया हुआ करता था बाकी सारा पलेस्तिनियन का हुआ करता यहाँ पर आप देख पाओगे 1947 में यह एरिया काफी बढ़ गया फिर उसके आद 1949 से लेकर 67 के बीच में इसराइल और जदा बढ़ गया कबजा कर करके अब यहाँ पर 1949 से लेकर 67 के बीच में इन फैक्ट इसराइल ने बहुत सारी जमीन एजिप्ट और जॉर्डन तक की पर रहते हैं इसी को हम लोग वेस्ट बेंक वाला रीजन बोलते हैं तो यह कब जाया गया इस प्रकार से क्या हुआ जैसे से प्रोसेस चल रहा था इसी बीच में इसराइल और पलेस्टिन के बीच में जड़ब चलती रही लड़ाई चलती रही ठीक है काफी सारी वार्स भ आपको देखने को मिल जाते हैं अब क्या होता है एक चीज और भी है अभी जो रिसेंटली कॉन्फिक्ट हुआ है वह इसलिए हुआ है कि यहां पर जो काफी सरे इसराइल के लोग है इसराइल के 10 से 12 लोग यहां पर कहां पर पहुंचे अलक्सा मॉस्क पर पहुंचे ठीक ह क्योंकि अलक्सा मॉस्क अपने आपमें यहां पर इसलाम के लिए माना जाता है अगर हम लोग रिलिजियस वाइस बात करें तो इसलाम के लिए सबसे इंपोर्टन प्लेस है तो यहां पर कोई भी इसराइल का व्यक्ति नहीं जाएगा मतलब यह खास कर इसराइल का जाकि कोई प्रेयर नहीं करेगा यहां पस यह यहां पर मेंशन किया गया था कि आप लोग प्रेयर नहीं करोगे तो यह चीज़े हो गई लेकिन पिछले कुछ टाइम पर यहां पर क्या हुआ डिगिंग चल रही थी डिगिंग मतलब इसराइल की सरकार इतना सपोर्ट करती नहीं है लेकिन क्या हुआ 10 से 12 लोग यहां पर इनको पता चलता है तो यह वापस से जाते हैं सोचते हैं अलग सा मॉस्क चलेंगे और वहां पर प्रेयर वगरा करेंगे अपना यहां पर किगनिशन देंगे यह जगह हमारी है अलग स से बेश दिया गया, इससे जो है, यहाँ पर आप देख पाऊगे, पलिस्तिनियन्स काफी घबरा गए, यहाँ पर बहुत सरे इसलाम के लोग हैं, पलिस्तिनियन्स भी काफी घबरा गए, इनका कहना था कि भई देखो आज यह हुआ है, आज पुलिस वाण रोक लिया, अकल पता नहीं रोख पाएंगे नहीं रोख पाएंगे तो इससे काफिचरी प्रॉब्लम्स क्रेट हो सकती है। और एंटर करने के बाद यहां पर यह पूरा पूरा विवाद चला, पत्थर बाजी चली जो कि अभी आप लोगों मैंने थोड़ देर पहले बताया। तो यह तो इसराइल और प्लिसिंग का करेंट कॉन्फिक्ट आप लोग देख पाओगे जो भी इशू चर्चा में है। यह आपने क्लियर कर लिया। दन उसका और ही है के चीज़े मेंशन की गई हैं यह मैंने आपको बताई दिया है। दन टेंपल मौंट के बारे मैं आप लोगों को बता दिया। ठीक है अलकसा मॉस्क के पास मैं आपको डोम आफ ता रॉक देखने को मिलेगा। आगे की बात करते हैं और यही मैंने आपको बता दिया कि अलकसा मॉस्क का कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंस है मक्का मदिने के बाद में तीसरा इंपॉर्टेंट प्लेस यहाँ पर इसलाम के अंदर अलकसा मॉस्क है। फिर जुदाइजम के करम लोग बात करें बोला जाता है कि यहाँ पर यही जगा वो एक जगा है जहाँ पर गॉड ने कुछ दस्ट को गैदर किया और उसके आडम को क्रियेट किया था। इसको दिस्ट्रॉई कर दिया था, बेबिलन के थुरू, बाकी आपर बता गया जो पहली सेंचरी है, मतलब फिर्स सेंचरी बीसी में क्या हुआ, जूज ने वापस से रिटन किया और उसका अपना सेंचरी तेंपल यहाँ पर क्रेट कर देता, सेंचरी यहाँ पर बेई था यहां पर एक बीच की जगा बन जाती है, जिसको लेकर विवाद और जदा बढ़ जाता है, फिर उसका अलग सा मॉस्क भी है पर देखने को मिलेगा, जिसको लेकर विवाद और भी जदा बढ़ जाता है, अब एक ओरिजिनल 1947 का UN Partition Plan है, इसके उकरडिंग बात करें, तो जो Jerusalem है, यह बिसिकलि एक International City के तोर पर देखी जाती है, हाला कि यहां पर बुला गया, जो First Arab-Israel War था, 1948 का यह देखरे को मिला था, जहां पर Israel ने, बहुत सारे एरियास को capture कर गया, कबजाया, जैसे मैंने भी आप लोग को मैप में दिखा दिया है, in fact, Jordan का कुछ एरिया कबजा तो इसके बाद यहां पर एक War देखने को मिलता है, Six Day War, इसको हम लोग Six Day War के नाम से जानते है, 1967 के अंदर हुआ था, एक तरफ Israel था और दूसी तरफ यहां पर Arab States थे, जहां पर Jordan, Syria, Egypt, Valkf Ministry of Jordan, यह सब लोग एक साथ थे, ठीक है, तो यह आप लोग देख पाओगे, उसके पर इसरेल जीच जाता है, इसरेल यहां पर फिर East Jerusalem को कबजा लेता है, Jordan से यहां पर यहां पर इस्ट जेरुसेम वाला हिस्सा ले लेता है, Six Day War के अंदर, और फिर उसके बाद यहां पर उसको पूरी तरह से बाद में कबजा लेता है, फिर उसके बाद यहां पर आप देख से समझ गए होंगे दन उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल पर नेक्स आर्टिकल भी काफी इंपोर्टेंट होने वाला है खास कर आप लोग इसको जी एस पेपर थी एकॉनमी से रिलेट कर पाओगे वर्ल बैंक एक रिपोर्ट है वर्ल बैंक ने इंडिया की पोवर्टी के बारे में इंफोर्मेशन दी है हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल आप देख पाओगे बताया यह ग्या जा रहा है लगातर बहुत सरे कवर करेंगे पहले तो वर्ल बैंक ने एक पेपर पब्लिश किया है जिसका टाइटल है पोवर्टी हैस डिकलाइंड ओवर दा लास्ट डिकेड बट नॉट एस मच एस प्रिवियसली थॉट जितना सोचा गया था उतनी तो पोवर्टी यानि गरीबी खतम नहीं हुई है ल अब इसमें बताया गया जो पोवर्टी है पोवर्टी के भी आपको अलगलग काटिगटगरी देखने को मिलेगी एक होती है एक्स्ट्रीम पोवर्टी मतलब कुछ जादा हद से यहां पर गरीबी देखने को मिल जाती है अब extreme poverty को world bank ने खुड define किया है कैसे कि मालो एक व्यक्ति है जो कि 1.90 dollar per day यानि per person इससे कम कमा रहा है तो वो extreme poverty की category में इससे उपर कमा रहा है तो वो यहाँ ठीक ठाक है उसको यहाँ पर खाना मिल रहा है तो वो extreme poverty की category के अंदर नहीं आएगा यहाँ पर बताए गया तो लग rate है यह आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता था अभी यह decline हो चुका है और लगबग जो gap है इनका ठीक है मतलब 2011 में 22.5% का 2019 में 10.2% तक का rate देखने को मिला है अब इस gap को आप देख सकते हो मतलब जो यह गरीबी है यह लगबग 12.3% से यहाँ पर कम होई है यहाँ पर इस report ने बताया हालकि यहाँ पर इन्होंने फिर आगे चीजों को और थोर से classify कर दिया है इन्होंने रूरल और urban poverty को भी divide कर दिया मतलब कि गाउंवाले area के अंदर किस प्रकार की गरीबी देखने को मिल रही है वहाँ पर जादा है या फिर शहर वाले area के अंदर गरीब 2011 के अंदर 26.3% की हुआ करती थी जो की 2019 में गिर कर यह 11.6% की पहुच चुकी है यह गाउंवाले area का डेटा बताया गया अब हम लोग urban area की बात करें तो urban area में यह आप देख पाऊगे 14.2% की हुआ करती जो की कामों के 16.3% की पहुची है एक्जैक्ली बात करें जो rural और urban poverty है यह दोनों मिलकर इनका total data है 14.7% का आप लोग यहाँ पर देख पाऊगे and 7.9% के जो points है यह gain करे गए हैं लगबग 2011 से 2019 के बीच में आप कह सकते हो कि poverty जो है इतने इतने प्रतीशत से लगातार decline यानि कम होती हुई नजर आई है ठीक है तो point wise और percentage wise यहाँ पर data दिया ग एक बात और बता दूं कि जब आप लोग इंडिया की poverty देख रहे हो कि यहाँ बिल्कुल 12.35% से कम हुई है तो यह कोई मतलब इंडिया की कम हुई है तो कोई अच्छी बात यहाँ पर देखने को मिलेगी बिल्कुल अच्छी बात देखने को मिलेगी लेकिन एक चीज और जब हम लोग इंडिया की poverty को दुनिया की poverty से कम करते हैं तो compare करते हैं तो वर्ड लेवल पर रना गरीबी इंडिया से भी ज़ाधा तेजी से कम हुई है भारत के अंदर थोड़े सा कम मतलब growth रही है लेकिन पूरे दुनिया भर में गरीबी और तेजी से कम हुई है भारत क कम तो हुई है लेकिन बहुत slow rate से हुई है ये भी आप लोगो ध्यान अखना है ठीक है फिर उसके बाद इसी report ने small farmers के बारे mention किया है जो small holder farmers है मतलब कि जिनके पास थोड़ी सी जमीन देखने को मिलेगी बताया गया कि इन farmers की जो income है वो भी यहाँ पर growth हुई है ठीक है उनकी income को अंदर growth देखने को मिली है जो real income है farmers के लिए ठीक है या फिर यहाँ पर जो छोड़े छोड़े farmers है उनकी income 10% से increase होई है यह बताया गया साथ साथ यहाँ पर बड़े farmers की income भी यहाँ थोड़ी सी increase होई है लेकि छोड़े farmers की income जादा बड़ी है तो यह सारी report आई है और publish करने वाली body world bank है तो world bank के बारे में भी जान लो prelims में आप से यहाँ पर काफी सरी questions बन सकते हैं directly तो world bank के बारे में बात करें तो इस bank को create किया गया था 1944 में ठीक है उस समय पर इस दो bodies हुआ कर थी basically पांच body लेकर आये थे world bank के अदर पांच bodies थी पांच bodies कौन कौन सी IBRD, I IDA, IFC उसके बाद ICS ID देन उसके बाद MIGA, IBID के वुलफ़म है International Bank for Reconstruction and Development इसका major काम है जो middle income countries बगरा हो गई या low income countries हो गई उनको यहाँ पर support करना उनको कुछ पैसा बगरा provide करवाना उसका जो IDA है वो है International Development Association इसका major काम भी है कि जो गरीब देश है उनको interest free loan देना ऐसा loan द लिया जाए ठीक है फिर उसके बाद तीसरी body है International Finance Corporation ये भी basically developing countries की help करती है ताकि जो developing countries है उनके अंदर investment किया जाए और साथी साथ यहाँ पर उनकी grade को sustainable growth बनाया जाए उसके बाद जो तीसरी body है वो ICS ID आपको देखने को मिल जाएगा International Center for the Settlement of Investment Dispute से इसका नाम है देखने major काम है कि जो यहाँ पर countries है जो की सफर कर रही है उनके अंदर investment को increase करना foreign direct investment को promote करना साथ सद घरीबी वगरा को कम करना लोगों की living of standard को improve करने का यह काम करती है तो यहाँ पर पाच bodies को लेकर आये थे अब जो world bank है world bank basically कैसे बना तो world bank इन दो bodies से मिलकर बनाए जो यह दो bodies है IBRD और IDA इन दोनों ने मिलकर पूरी तरह से world bank को बनाया हुआ ठीक है तो IBRD और IBDA के मतलब इन दोनों body के help से world bank मनाए तो ध्यान रखना बाकी world bank के बारें बात करें तो world bank group अपने आप में एक important group देखने को मिलेकर जो की दुनिया भर में कापची सारा पैसा provide करवाता है यह गरीबी को मिटाने के उपर यहाँ पर focus करता है खासका developing country इसको पर focus करता है इसका headquarter आपको Washington DC US में देखने को मिलेगा इसके president David Malpass है found कप किया गया था या आपने देखी लिया है उसके बाद इसका motto यह है कि दुनिया बर को हम लोग गरीबी से मुक्त कर दे उसके बाद इसके body के अदर कौन को सी देखने को मिलती है मैं आपको बता दिया parent organization कौन सी है तो United Nation इसकी parent organization है founder कौन को है किस किस ने हापर world bank को found किया था तो John Maynard Keynes और Harry Dexter White ने हापर इसको found किया था और world bank के कितने members है तो total 189 member countries देखने को मिलती है इंडिया भी यहाँ पर इसका एक member है reports के बारें बात करें मतलब की देखो world bank न ये काम करने के साथ-साथ अलग-लग reports को publish करता है जैसे अभी गरीबी को लेकर एक report लेकर आया उस प्रकार सी अलग-लग और report लाता है एक report है ease of doing business की जो की अभी यहाँ पर बंद कर दी गई है अब ये ease of doing business की report नहीं आती है उसके केर हुआ चलो next article पर चलते हैं अगला article भी बहुत important होने वाला है हमारे examination के point of view से इस article को आप लूग GS paper to health से relate कर पाओगे बात ही गई है polio virus के बारे में अब ये polio virus चर्चर में आया तो मैंने सुचा directly मैं आपको polio virus के बारे में काफी सारी information दे दूँ जो कि directly आपको help तो वहाँ पे भी आपको ये definitely help करने वाला है दोको polio एक deadly viral infection है मतलब कि इसकी वे से जान भी जा सकती है direct क्या करता है ये ये nervous system को affect करता है आपके brain को बुरी तरह से hit करता है बताया जा है कि लग बग आपको तीन अलग अलग इसके strains देखने को मिलते हैं तीन strains में पहला strain है wild polio virus type 1 दूसरा type 2 और तीसरा type 3 का प्रगमादब ये तीन प्रकार के आपको देखने को मिल जाते हैं बाकि अगर अब लोग बात करें तो सबसे important चीज़ ये है कि ये जो polio virus है ये काफी खतरनाक भी हो जाता है खतरनाक बोले तो लगबग यहाँ पर इसकी वज़ा से लोग व्यक्ति में फैल जाता है कई सारे कारोड हो सकते हैं जैसे कि मालो कोई गंदा खाना हो गया ठीक है जूटा खाना हो गया गंदा पानी हो गया तो उसके मदद से यहाँ पर फैल सकता यह polio virus या फिर faecal oral root हो गया faecal oral root का मतलब यह है यहाँ पर आप देख पाओगे एक व हैं तो इस प्रकार की जो चीजे हैं वो निकल कर आती हैं मतलब directly faecal oral root से की मदद से भी जो यह polio virus है वो फैल जाता है फिर उसका बात बताया गया जो यह polio virus है यह ज्यादतर affect करता है पांस साल से कम उम्र वाले बच्चों को आपको बता हुग ऐसी वैसे polio की बहुत सारी drops वगरा भी पिलाई जाती है यह जो वायरस है यह intestine में जाकर multiply होने लगता है यह दुगना होने लगता है और फिर उसके बाद direct attack करता है हमारे nervous system को और फिर उसके बाद nervous system को attack करने के बाद हमारी muscles काम करना कम कर जाती है और paralysis वाली हैं पर condition देखने को मिल जाती है ठीक है यह कुछ लोगों के अंदर थोड़े बहुत symptoms देखने को मिलते हैं जैसे कि बुखार हो गया तकान, nausea, headache हो गया या फिर हाथ में दर्दे, पैर में दर्दे इस प्रकार के कुछ अलगलग प्रकार के लक्षन देखने को मिल जाते हैं ठीक है और कुछ cases में जो muscle की functioning है वो बंद कि यह जान भी ले सकता है जो muscles हैं जो breathing के लिए use की जाती है अगर वो muscles paralyzed हो जाएं वो work करना बंद कर दे तो इसकी वैसे यहाँ पर आपके सकते हो इंसान की जान भी जा सकती है तो polio इतना दादा खतरनाक हो सकता है तो इसको रोकने के लिए इसको ठीक करने के लिए कोई उ आपके लिए तो तीन दो तीनों से काफी खराब चला है न लेकिन कोई बात नहीं मतलब भी बीच बीच में आवास निकल बंद हो जाती है कभी-कभी बहुत परून लगता है वह अचानक से मतलब अभी तक नहीं हो रहा है अराम से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है अचानक स पोलियो वैक्सिन आपको देखने को मिलती है ओपी नाम की इसको हम लोग देता है जब बच्चे का जन्म होता है ठीक है आपके सकतो लगबग 6-10-14 हफतों में दिया जाता है प्लस एक बूस्टर डोस यहां पर दिया जाता है 16-24 मैनों के बीच में तो इस प्रकार से बच् से इसको यूज करके हम लोग आप कर सकते हो पोलियो को ठीक कर सकते हैं यह क्या है इसको दिया जाता है डीपीटी की थर्डोस के साथ में डीपीटी की डिप्थेरिया पर टीटनेस के साथ में आपर इसको दिया जाता है तो आप लोग इसके बारे में ध्यान लग सकते हो ब अब उससे पहले, 2014 से पहले लगातार तीन साल तक हमारे यहां पर कोई भी पोलियो का केस निकल कर नहीं आया था, तो एचिवेंट अपने लिए हमाले काफी है तक important थी और उसके आद बताया गया, जो last case देखने को मिलाए हमारे देश में पोलियो का, वो detect का गया था 13 जनवर 2011 में, उसके बाद से अभी तक कोई भी पोलियो का case नहीं आया है, इसी वेसे भारत पोलियो मुक्त है, पोलियो free country, 2014 में declare किया गया था, अब question यह है, पोलियो को रोकने के लिए, क्या-क्या steps उठाय जा रहे हैं, तो पहले हम बात करेंगे, दुनिया में क्या-क्या steps उठाय के थुरू, ठीक है, और national government के थुरू, और साथ-साथ जो world health organization है, इसके थुरू, आज के time पर बताया गया, लगबक 80% मतब दुनिया भर की जितनी भी जनसक्या है, उसकी 80% जो जनसक्या है, वो polio free region में रहती है, हमापे कोई भी polio का case आपको नहीं देखने को मिलेगा, और फिर उसका बताया गया, estimated 1.5 million childhood death को यहाँ पर बचाया गया है, साथ-साथ यहाँ पर कुछ तरीके चलाया जा रहे है, जहाँ पर vitamin A को दिया जा रहा है, ठीक है, vitamin A को polio immunization activities के साथ में दिया जा रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पर polio day के बारे mention किया गया है, तो देखो, ह हर साल हम लोग 24 October को world polio day को observe करते हैं, तो आपको यह भी ध्यान रखना है, एक important data आपको मिल चुगा है, तो यहाँ पर observe किया जाता है, ताकि हम लोग यहाँ पर लोग को बता सकें, कि यहाँ पर एक खतरना विमारी है, इसके against यहाँ पर हम लोग एक protection चाहिए, तो world polio day को भी मनाया जाता है, तो आप लोग ध्यान दखना है, इसके बारे में, बाखी eradication measures के बारे में बात करें, अब इंडिया की, यह तो हमने बात करीं, दुनिया के अंदर क्या क्या चलाया जा रहा है, पोलियो को रोकने के लिए, अब बात करें भारत के अंदर क्या हो रहा है, तो भारत के अंदर एक पहला प्रोग्राम है Pulse Polio Program, इसको स्टार्ट किया यह था, एक objective के साथ में जहां पर हमारा major मकसद था कि हम लोग लगबग बहुत सारे लोग को oral polio vaccine दे दे और polio से बचा ले, दूसरा हमारा प्रोग्राम था Intensify Mission Indra Dhanush 2.0, इसको यहां पर लाया यह पुरे देश बर में और यहां पर हमारा focus यह था कि हम लोग क्या कर सकें, आपका सकते हो कि polio को रोख सकें, तीसरा यहां पर program था Universal Immunization Program, इसको launch किया यह था 1985 में, इसका भी major मकसद थी था कि हम लोग immunization को, लोगों की immunity को बढ़ाने के लिए जो immunization है उसको expand कर सकें, तो यह कुछ steps यहां पर India के थुरू उठाए गए थे regarding polio virus, आगे चलते हैं, अब आते हैं अगले article पर, next article में भी काफी सारी important factual information है, जो की directly आपको prelims में help करेगी, बात की गई है Colombo Security Conclave के बारे में, तो article P.I.B. के अदर अभी आपको देखने को मिल जाता है, मुद्दा क्या है, म इसका एक virtual conference अभी organize किया गया, हमारी इंडिया की national investigation agency के थुरू, अब इसके अंदर जो भी participants है, जिन्होंने भी participants, मतला participate किया था इसके अंदर, उन समने मिलकर काफी सारे challenges को discuss किया, जैसे की आतंगवा से कैसे लड़ा जाए, ठीक है, या फिर हम लोग अपने maritime, यानी अपरेट कर सकते हैं, प्लस internet का misuse हो रहा है, तो उसको कैसे counter करें, social media का misuse हो रहा है, उसको कैसे counter करें, तो ये सारा discussion हुआ है, अभी recently, Colombo Security Conclave के अंदर में, ठीक है, जो कि भारत की NIA ने launch किया था, तो इसके बारे में काफी सरी factual data है, जो कि आपको ध्यान अकना है कि Colombo Security Conclave क्या है, तो CSC को form क्या गया था, बनाए गया था, 2011 में, एक trilateral maritime security grouping है, ये, मतलब कि इसकंदर आपको तीन देश देखने को मिल जाते हैं, इंडिया, स्रिलंका और मॉल्दीफ्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, मतलब पहले, starting में तीन देश हुआ करते थे, बा आप आप देख पाओगे, members के बारे में, तो इस group को लाया गया, 2011 में, starting में, इंडिया, स्रिलंका, मॉल्दीफ्स हुआ करते थे, दन उसके बाद अगली meeting में, इसमें, मॉरिश्यस को भी आइड कर लिया गया, बाकी observer status वाले countries भी देखने को मिल जाती है, बांगलदेश और sea chills, दोनों यहाँ पर observer country है, basically इनकी यहाँ पर activities को observe करने के लिए work करती है, बाकी हम लोग गोल के बारे में, बात करें, कि इस conclave का major goal क्या है, देखो इसका major goal है, कि आपस में इन countries के बीच में, जितने भी 4 countries है, 4 countries आपस में ही देखने को मिल जाएंगी, बहुत पास पास में cooperation को बढ़ाने का काम करता है, साधी साध यह countries कुछ ना कुछ लगबख 4-5 pillars के उपर काम करती है, यहाँ पर पहला pillar है, maritime safety and security, वही मतलब की आप देख पाओगे, इंडिया है, इंडिया के नीचे मौलदीव्स है, उसके इधर इस लंका आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक यहाँ पर जो cyber attack वगरा है, उसको tackle करने का, साध साध मालो कोई disaster आ जाता है, तो उस disaster में यहाँ पर assistance देने का मतलब एक दूसरे को countries जो help provide करवाएंगी, वो काम भी यहाँ पर ही countries करती है, तो यह इनका major focus है, इन 4-5 चीज़ों के उपर इनका work रहता है, और फिर उसके इंडिया, Maldives, Sri Lanka और Mauritius यहाँ पर Maldives के नीचे आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो यह countries आ जाती है, लेकिन इस वाले group के लिए काफी सारे challenges भी आ जाते हैं, वो challenges क्या क्या है, सबसे पहला challenge हमाले आता है, चाइना को counter करना है, देखो चाइना अपना influence यहाँ पर इन countries में बड़ा भी रहा है, आप Maldives में देख पाऊगा है, चाइना के investment वगएरा खाफी जाता देख रही को मिलेगा, ठीक है, इन countries के उपर अपना चाप छोड़ रहा है, इन countries के उपर कबजार करने की पूरी तरह से कोशिच कर रहा है, आप स्रिलंका के example ले सकते हो, स्रिलंका के जो coastline है, वो आपको 7500 km की coastline देखने को मिल जाती है, आसपास बहुत सरे आपको islands देखने को मिल जाते हैं, तो यह यहाँ पर जो group है, यह help करेगा कि हम लोग इस पूरे area को protection दे सके हैं, साथ साथ हाँ पर इस group का major काम यह भी है, कि हमारे Sagar Vision के अंदर एक आपके सत्तों की synergy produce करता है, मतलब कि एक मिल मिलापस रहता है हमारा, सागर वीजन क्या है तो आपको पता हुगा, हमने Mission Sagar launch किया था, COVID-19 के टाइम पर यह तो अच्छा है, यह तो Mission Sagar है, सागर वीजन के अंदर भी हमारा security and growth for all in the region के उपर focus करता है, मतलब कि यहाँ पर जितने भी देश यह हमालों हैं, आपर इंडिया हुआ, इंडिया के साथ इस particular group के अंदर Sri Lanka हुआ, Maldives हुआ है ना, उसके बाद यहाँ पर आप देखपा हुआ, मौरिश्यस हुआ, तो इन सब की growth के उपर भी हम लोग काम करते हैं, बाखी इन countries के साथ में हमारे relations बहुत अच्छे हैं, आप लो इसको 600 टन food items दिया था हमने, मौरिश्यस को हम लोगों ने बहुत सारी essential medicines दिये हैं, और खानी पीने का सामान दिया, आयोरवधिक medicines दिये, मडगासकर को हम लोग ने COVID-19 से संबंदित accession medicines को दिया, हाइड्रोक्स औ क्लोरक्विन tablets यहाँ पर प्रोवाइड करवाई हैं इनको ठीक है, कोमोरोस को हम लोगों ने यहाँ पर काफी सरी tablets प्रोवाइड करवाई हैं, सीचिल्स को हम लोगों ने essential medicines दिया था, तो COVID-19 के टाइम पर भी हम लोगों ने इन countries की पूरी तरह से मदद करी है, मिशल सागर के अंडर में तो आप लोग धियान रख सकते हो इसके बार हो रहा था, मेरे दिमां में हमेशा वो गूम जाता है, जब भी मैं इसको पढ़ता हूं तो, वो यह था कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान कैसे मगाएगा, ठीके पाकिस्तान बता नहीं बोल पाएगा, नहीं बोल पाएगा, स्पलिंग ले पाएगा, स्पलिंग लिख यह P.I.B. का आर्टिकल है, डिफेन सेक्रेटिंग ने उद्गाटन कर दिया है, टू डे नेशनल लेवल पॉलुशन रिस्पॉंस एक्ससाइज का, आप जो हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड है, तीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड ने इस नेशनल लेवल पॉलुशन रिस्पॉ को 45 इंटरनाशनल पाटिस्पेंट्स देखने को मिलेंगे, अठारा कंट्रीज के यहाँ पर अगलग-गलग मेंबर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, अब क्या है, इनका मिजर काम है, कि देखो समूधर के अंदर बहुत सारा पॉलुशन वगरा हो रहा है, ओईल फैल जाता के अंदर आप देख पाऊगे, दो दिन का प्रोग्राम चलेगा, यहाँ पर हम लोग फोकस करेंगे कि किस प्रकार से मालो कोई ओईल फैल गया, ओईल इस्पिल हो गया, तो उसके प्रतिक कैसा रिस्पॉंस होना चाहिए, ओईल इस्पिल मतलब मालो कोई जहाज है, ठीक है सारी चीज़े यहाँ पर देखने को मिल सकती है, इस प्रकार से ओईल इस्पिल के केसिस निकल कर आते हैं, अब यह बताया गया, कि यहाँ पर जो यह ओईल इस्पिल है, यह अपना आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसको टैकल करने के लिए, इसके रिस्पॉं इसके बारे में बात करेंगे, अभी यहाँ पर चर्चा में इसलिए है, क्योंकि इनकी बर्थ अनिवर्श्री को और्गनाईस किया गया है, और 1857 के करांती के एक हीरो माने जाते है वीर कुवर सिंग जी, अब इनकी बर्थ अनिवर्श्री कब मनाई जाएगी 23 अपरल को, 23 अपरल यहाँ पर आप देख पाओगे, अभी हमारी कल 23 अपरल देखने को मलेगा, तो 23 अपरल को बर्थ अनि जो बाबू कुवर्ड सिंग जी के नाम से भी जानते हैं, एक यह लीडर थे, 1857 के पूरे करांती के अंदर एक लीडर की तरह इन्हों ने काम किया, साथ-साथ यहाँ पर यह उजयनियन क्लाइन आफ़ परमाराजपुद की फामिली से बलाउं करते हैं, ठीक है, जगदीश जो कि आज के टाम पर भोजपुर डिस्ट्रिक्ट आपको देखने हो मिलेगा, बिहार के अंदर, उसके आज बताया गया, 80 की एज में यहाँ पर इन्हों ने पूरा का पूरा आम्ड सोल्जर का बैंड सेलेट किया, और साथ-साथ नहाँ ब्रिटिश एस्ट इंडिया के ख जानते हैं, तो यह कुछ डेटा था, 1857 के अंदर एक महाथपूर्ड रोल था इनका, तो यह कुछ प्रिलिम्स के पॉइंट अव्यू से इंपॉरेंट हो सकता है, तो ध्यान रख सकते हो, खासकर बर्थ अनिवर्सरी को लेकर क्वेशन बन सकता है, अब लास्ट में कुछ अब लोगों ने वीडियो को अच्छे से सुन लिया है, तो क्वेशन यहाँ पर सॉल्व कर पाओगे, पहला क्वेशन आपसे पूछा गया, देखो छटी और लास्ट फ्रेंच स्कॉर्पिन क्लास समरीन भारत के अंदर आ चुकी है, वही में लॉंच कर दी गई है, तो चल पॉट पब्लिश करें, जिसका टाइटल है, पोवर्टी हैस डिक्लाइट, ओवर दा लास्ट डिकेट, बट नॉट एज मच अच प्रिवियसली थॉट, अगला क्वेशन बोलता है, जो वर्ल्ड पॉल्योड है, इसको हम लोग अब्जर्व करते हैं, हर साल कौन सी तारीक म उसके बाद अगला क्वेशन बोलता है, कि अभी किसने आठवा एडिशन, जो नाट पॉलरेक्स 8 है, इसका आठवा एडिशन कंडर्ट किया है, तो उसका नाम बताना है, अगला क्वेशन, यहाँ पर आप देख पाओगे, जो वीर कुवर सिंग जी है, इनकी बर्थ अगले स्लाइड में ही दे रखें, चाहो तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो, अदरवाइस खुद अटेम्ट करोगे, तो ज़्यादा बेतर रहेगा, अब फटा-फट हम लोग अपना रिविशन लेता है, जैसे डेली बिसिस पर आप लोग की डिमांड रहती है, कि लास वक्षीर यहाँ पर पहला आपके question का answer मिल गया, कि French Scorpion class submarine छटी submarine है, जिसका नाम क्या है, आइनेस वक्षीर जिसको भी भारत के अंदर launch कर दिया गया है, खासकर मूंबई में, launching के बारे में हमने discuss किया, फिर उसके बाद मैं आपको बताया, कि इसके साथ 5 submarines और हैं, जिसको अलड़ी हम लोग ले चुके हैं, ठीक है, यह सब कुछ एक project के अंदर में हुआ था, project 75 जिसको sign किया गया था, October 2005 में, वक्षीर का नाम मैं आपको बताया, प्लस वक्षीर के features क्या क्या है, एक diesel attack submarine आपको यह देखने को मिल जाती है, प्लस अभी 12-18 मैने लगने के बाद मे यह वापस से आईगी, बाकि मैं आपको अलगलग classes के बारें बताया, कि यहां पे सिंदु कोश class, यह जो submarine है, यह हमने किस की मदद से बनाई है, रश्या की मदद से बनाई है, तो अलगलग class के submarines में किस किस country का रूल रहा है, फिर उसके बाद हमने submarines के प्रकार को समझा, submarines आ अब जेरुसेलम के अंदर काफी सारे बावाल देखने को मिल रहे हैं, अब क्या हुआ एक विवाद सा देखने को मिला, खासकर अल-कसा मॉस्क के अंदर, अल-कसा मॉस्क के अंदर इस्राइल और पलिस्सिन के बीच में conflict देखने को मिला, और यह बेसिकली यहां पर जेरु यहां पर हम लोगों ने कवर किया, यह सारी important information में आपको लेडी दे चुका हूँ, हमने यह देखा कि विवाद किस चीच को लेकर हो रहा है, विवाद यह है कि इस्राइल को लगता है कि यहां पर temple था नीचे ठीक है, इस mosque के नीचे temple था, तो इसको हटा देना चाहिए मॉस को और यहां पर temple वापस से बनना चाहिए, ठीक है, तो यह यहां पर इनका focus देखने को मिलता है, बाकि इस्राइल और पलिस्तिन के conflict के बारे में जाना हम लोगों ने आपको पता हुगा, दोनों countries के बीच में बहुत लंबे समय से conflict है, 1947 सही, दन उसके बाद अरब इस्राइ ने मिंशन किया है कि भारत के अंदर जो extreme poverty है, वो काफी तेजी से कम हुई है, लगबाग 12.3% की गिरावट देखने को मिली है, extreme poverty क्या होती है, यह हमने समझा, बाकी rural versus urban poverty के बारे में हमने देखा, तो गाउं वाले areas के अंदर गरीबी काफी तेजी से कम हुई है, और साधी साथ इस report ने बताया, जो छोटे-छोटे farmers हैं हमारे जिनके पास कम जमीन है, उनकी income भी बढ़ती हुई नजर आई ले, then world bank के बारे में हमने discussion किया, कि world bank कब बना, कैसे बना, plus कौन कौन सी reports publish करता है, कौन इसके president है, कौन founder है, कौन parent organization है, वो सारी चीज़ा हम लोग already cover कर परसन फैलता हुआ चले जाता है, symptoms के बारे में हम लोगों ने देखा कि काफी सरे symptoms बहुत खतरनाक है, काफी symptoms जादे खतरनाक है नहीं, ठीक कर सकते हैं vaccine के मदद से vaccine यहाँ पर दी जाती है, इंडिया के अंदर जो polio का case से वो बहुत लंबे समय पहले खतम हो चुके हैं, इंडिया को यहाँ पर polio free declare कर दिया गया था, WHO के जरू 2014 में, और आपको बताओगा, जो last case है, इंडिया के अंदर polio का, वो 13 जनवरी 2011 में निकल कर आया था, देन उसके बाद यहाँ पर दुनिया भर में बहुत सारे initiatives चलाय जा रहे हैं, polio को कम करने के लिए, देन उसके polio को रोकने को पर focus करते हैं, दन उसके बाद Colombo Security Conclave के बारे में हमने discussion किया था, यह अभी एक virtual conference देखने को में लिए, जिसको organize किया है भारत के National Investigation Agency ने, फिर यहाँ पर mention किया गया, कि आप देख पाऊगे, इन्होंने focus किया है कि हम लोग आतंगवा से कैसे लड़ेंगे, इंटरनेट और सोशल मीडिया के गलत यूज से कैसे लड़ेंगे, इस body के बारे में आपको बताया, इस body को बनाए गया था 2011 में, फिर उसके बाद 2011 में पहले स्रिफ और स्रिफ तीन कंट्री इसके अंदर हुआ करती थी, इंडिया, स्रिलंका और मॉल्दीफ, बाद में ने जर फोकस है, चायना को टैकल करना, साथ-साथ maritime security के अदर बढ़ावा देना, और भारत यहाँ पर इन कंट्रीज की बहुत पहले समदद कर रहा है, in fact यहाँ पर COVID-19 ये टाइम पे भी हम लोगों ने काफी सरी help इन कंट्रीज को दे थी, वो help क्या-क्या थी, अभी मैं आपक को अलड़ी बता दिया है, फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिसकस किया, नट पोलरेक्स 8 के बारे में, तो अभी क्या हुआ इंडियन कोस्ट गार्ड ने आठवा एडिशन इस अभ्यास का कंड़क्ट किया है, जिसका नाम है National Level Pollution Response Exercise, अब इस exercise के अंदर बहुत सारे लोगों ने participate किया है, बहुत सारे participants देखने को मिले हैं, और इनका major focus है कि हम लोग जो oil spill होता है, यानि तेल वगरा फैल जाता है, उस oil spill को हम लोग कैसे रोक सकते हैं, उसके प्रती हमारा क्या response रहना चाहिए, वो हम लोगों ने cover किया है, उसके बाद यहाँ पे हम लो ठीक है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जहां से बिलोंग करते थे, और उसके आन में आपको बताया, इनको वीर कुवर सिंग और वीर बाबु कुवर सिंग के नाम से भी जाना जाता है, फिर कुछ questions लिया और questions के बाद हम लोगों ने in answers को भी cover कर लिया है, इसी के बाद करते हैं हम लोग अपने lecture को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से next वीडियो में, आज के लिए बाबाई, have a nice day, thank you and जैहिंद